हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि दाखिले के लिए सेकेंड राउंड की काउंसलिंग प्रक्रिया अटक गई है। तो आज हम इसके बारे में बताने वाले हैं कि क्या न्यूज आई है आईटीआई के द्वारा। देखिए, प्रभात खबर में ये न्यूज छपा हुआ है। तो चलिए उससे पहले Surya Education Help Desk को सब्सक्राइब कर दिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए और इस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कर बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए हम बताते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं, ये प्रभात खबर का एक कट है और आईटीआई के बारे में दिया गया है। तो इसमें हम बताते हैं कि क्या आज न्यूज़ आई है आईटीआई के द्वारा। तो चलिए हम बताते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं, आईटीआई में दाखिले के लिए सेकेंड राउंड की काउंसलिंग की प्रक्रिया अटकी हुई है। ये नौ फरवरी को सेकेंड राउंड सेकेंड राउंड की प्रक्रिया होनी थी, सीट अलॉटमेंट जारी होनी थी, लेकिन नहीं हुई। तो चलिए हम बताते हैं इसका कारण क्या है। यहाँ देखिए लिखा गया है कि राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में दाखिले के लिए सेकेंड राउंड की राउंड की काउंसलिंग में देरी होगी। Second round seat allotment result जारी नहीं हो सका है। बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा प्रतियोगिता परिषद बीईसीसी ने कहा कि टेक्निकल रीजन्स से सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जारी नहीं हो सका है। जल्द ही जल्द ही सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जारी होगा। राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में दाखिले के लिए पहले राउंड के तहत पाँच फरवरी तक दाखिला लिया जा चुका है। संस्थानों में आईटीआई की पच्चीस सौ दो सौ पैंतीस सीटों पर इस बार दाखिला लिया जाना है। आईटीआई कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में सफल हुए अभ्यर्थियों को ही इन इन संस्थानों में राज्य के आईटीआई वीमेंस आईटीआई में पच्चीस सौ दो सौ पैंतीस सीटों में, जिनमें सामान्य अभ्यर्थियों के लिए दस हज़ार आठ और एस सी एस टी के लिए चार हज़ार आठ, एस सी के लिए चार हज़ार आठ और एस टी के लिए दो सौ पचासी, ई बी सी के लिए चार हज़ार पाँच सौ सत्ताईस, बी सी के लिए तीन हज़ार, आर सी आर सी जी के लिए सात सौ छियासी, डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस सौ बत्तीस सीटें हैं। महिला I T I में कुल सीट सत्ताईस सौ नब्बे है। दाखिला लिया जाएगा। दाखिले की प्रक्रिया पंद्रह फरवरी से शुरू हुई थी। दूसरे राउंड के शेड्यूल के अनुसार, सॉरी, दाखिले की प्रक्रिया पंद्रह जनवरी से शुरू हुई थी। दूसरे राउंड की शेड्यूल के अनुसार ALLOTMENT ORDER नौ फरवरी से चौदह फरवरी तक डाउनलोड करना था। दस फरवरी से चौदह फरवरी तक डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन एवं एडमिशन की तिथि थी, लेकिन अब इस प्रक्रिया में देरी होगी। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आईटीआई जो काउंसलिंग हुआ था उसका फर्स्ट राउंड जारी कर दिया गया था पाँच फरवरी को और सेकंड राउंड नाइन नौ फरवरी को जारी करना था, लेकिन इसमें देरी हो रही है, जिसमें बताया गया है बीसीसी अध्यक्ष को द्वारा कि टेक्निकल रीजंस के कारण ये seat allotment second seat allotment जारी नहीं किया गया। तो आप लोग चेक करते रहिएगा, एक दो तीन चार दिन के अंदर ये भी जारी सेकंड सेकेंड राउंड कर दिया जाएगा। तो आप लोग अपडेट रहिए और इस चैनल पर अगर जारी किया जाएगा तो इस चैनल पर आगे बताया जाएगा। तो इस चैनल से जुड़े रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को पूरा से पूरा शेयर कीजिए और इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट कर बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा।